हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके प्यारे से चैनल राइट academy. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं PHYISICS यानी जो भौतिक विज्ञान टेंथ क्लास की है उसके बारे में। सो, पहला पार्ट है हमारा साइंस, मतलब साइंस के बारे में पहले हम समझ लेते हैं कि विज्ञान होता क्या है। विज्ञान क्या होता है, विज्ञान क्या है। विज्ञान शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। कौन कौन से शब्द? पहला देखिए, पहला क्या है, विज्ञान को अगर हम तोड़ें तो पहला मिलेगा आपको वे और दूसरा मिलेगा आपको ज्ञान, है ना। जिसमें वे का अर्थ होता है विशिष्ट, है ना, क्या होता है विशिष्ट, और ज्ञान का अर्थ क्या होता है, ज्ञान का अर्थ भाई ज्ञान ही होता है। अतः हम कह सकते हैं कि कहाँ गया, अतः किसी वस्तु का विशिष्ट ज्ञान ही विज्ञान कहलाता है। किसी वस्तु का विशिष्ट ज्ञान क्या कहलाता है, विज्ञान कहलाता है। एंड अब आ जाता है भौतिक विज्ञान क्या होता है, सॉरी भौतिक विज्ञान क्या होता है। भौतिक विज्ञान क्या है, भौतिक विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है, भौतिक विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जिसके अंतर्गत हम क्या करते हैं कि ऊर्जा का अध्ययन करते हैं, है ना। ऊर्जा का और जो काफ़ी सारे द्रव्य होते हैं, द्रव्य के अन्योन्य क्रियाओं का हम अध्ययन करते हैं, क्या कहलाता है आपका भौतिक विज्ञान कहलाता है। अब आते हैं हम चैप्टर पर। चैप्टर का नाम क्या है, अपने चैप्टर का नाम है आ, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन, प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन, इसके बारे में हम समझेंगे प्रकाश का परावर्तन अपवर्तन क्या होता है। सो, अब हम कर लेते हैं इसे इरेज और बढ़ते हैं आगे। हाँ, तो टॉपिक क्या है प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन में। पहला टॉपिक है प्रकाश, लाइट, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, लाइट कहते हैं। सो, प्रकाश लाइट क्या होता है, प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हमें वस्तुएं दिखाई देती है। अब हम इसे समझ लेते हैं। पहला क्या है, प्रकाश एक प्रकार की क्या है, ऊर्जा है। ऊर्जा क्या है, एक प्रकार की ऊर्जा। ऊर्जा क्यों कहा गया है, क्योंकि आप समझते हैं ऊर्जा मीन्स क्या होता है, एनर्जी। सौर ऊर्जा हो सकती है, है ना, एंड uh, काफ़ी सारी ऊर्जा हो सकती है। और इसे ऊर्जा क्यों कहा गया है, क्योंकि आपने देखा है सोलर लाइट चल रही है, वो किससे, प्रकाश से चल रही है। प्रकाश की मदद से आप क्या करते हो, आ, अपने आ, जो बैटरी वगैरह होते हैं सोलर से चलने वाले, वो बिजली वगैरह उत्पाद होती है सोलर से, है ना, तो इसलिए हमने इसे ऊर्जा कहा है। और नेक्स्ट क्या है, जिसकी सहायता से हमें वस्तुएँ दिखाई देती हैं। अगर लाइट ना हो तो क्या आप वस्तुएँ देख पाएंगे, क्या आप वस्तुओं को देख पाएंगे? मान लीजिए कि आप एक अंधेरे कमरे में बैठे हैं और वहीं पर एक और इंसान है, लेकिन आपको पता नहीं है कि वहाँ पर इंसान है, है ना, तो क्या आप उस इंसान को पहचान पाओगे या फिर देख पाओगे?
क्या देख पाओगे? नहीं ना? सो तो ये तो हो गई प्रकाश की परिभाषा। क्या कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हमें वस्तुएँ क्या करती हैं, दिखाई देती हैं। अब देखते हैं प्रकाश के गुण। किसके? प्रकाश के गुण, मतलब इसके आ, क्या मतलब इसके गुण हैं, क्या हैं इसके गुण। तो प्रकाश के गुण को इंग्लिश में क्या कहेंगे? Properties of light, properties of light या लॉ ऑफ लाइट। फर्स्ट क्या है? प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। कैसी रेखा में? सीधी रेखा में गमन करता है। इसे समझने के लिए आप ऐसा समझिए कि जैसे आप समझ लीजिए कि ये आपका घर है, है ना, ये आपका क्या है, घर है। मान के चलना कि ये आपका घर है और यहीं से पास से एक गली गई है, एक गली गई है कुछ इस प्रकार से, और ये गली आगे जाकर थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इसे, है ना, छोटे में दिखाई नहीं देगा इसलिए इसे हम बड़ा कर लेते हैं, इसे हम कर लेते हैं बड़ा। सो देखो, ऐसा आप मान लो कि ये आपका घर है, है ना, यहाँ से होकर के एक गली गई है आपके घर से सामने होकर इस प्रकार से कुछ, और वो गली यहाँ आगे जाकर मुड़ गई है इस प्रकार से। अब यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर एक लाइट स्टैंड लगा हुआ है, यहाँ पर एक लाइट लगी हुई है यहाँ पर, है ना। सो आप देख रहे हो कि इस लाइट का मतलब यहाँ पर नहीं, आप यहीं पर बना लीजिएगा, गली में एक लाइट लगी हुई है यहाँ पर। आप देखते हो कि इस लाइट का प्रकाश जो है वो यूँ जाएगा, सीधा जाएगा ना, एकदम सीधा जाएगा। अब ऐसा तो नहीं होगा कि यहाँ से जाने के बाद ये यूँ मुड़ जाएगा, नहीं मुड़ेगा ना। मान के चलो कि हमने लाइट यहाँ पर लगा रखी है और यहाँ से इस प्रकार से प्रकाश जाएगा, क्या वो ऐसे और ऐसे मुड़ेगा या दायां या बायां वो प्रकाश मुड़ेगा? नहीं मुड़ेगा ना, नहीं मुड़ेगा ना। तो ये नहीं मुड़ेगा, तो यही इसका एक गुण है कि प्रकाश कैसी सीधी रेखा में गमन करता है या चलता है, कैसी रेखा में, सीधी रेखा में चलता है प्रकाश। नेक्स्ट क्या है, प्रकाश निर्वात में भी गमन कर सकता है। निर्वात क्या है, जहाँ पर वायु ना हो, जहाँ पर क्या ना हो, वायु, जहाँ पर वायु ना हो वहाँ पर भी प्रकाश पहुँच सकता है। तीसरा क्या है, प्रकाश की चाल तीन इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड, मतलब क्या है कि वो तीन इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड या फिर तीन इंटू दस की घात पाँच किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से चलता है। कैसे, अब इसे अगर आप निकालोगे किलोमीटर्स में या फिर मीटर्स में निकालोगे तो इसके पास में एट ज़ीरो आ जाएंगे। तो ये आप देखते हो कि मतलब करोड़ों में जाएगा, है ना, तीन लाख किलोमीटर पर घंटा करोड़ों में जाएगा, तीन करोड़ पर किलोमीटर घंटा, इस प्रकार से ये जाएगा। क्या है, प्रकाश की चाल तीन इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड या तीन इंटू टेन की पावर पाँच किलोमीटर पर सेकंड होती है किसकी, प्रकाश की चाल। इसलिए आप प्रकाश को नहीं देख सकते, अगर एक प्रकाश की किरण अगर जाएगी तो उसे आप नहीं देख सकते, काफ़ी सारी प्रकाश जाएगा तो आप देख सकते हो।
नेक्स्ट क्या है, प्रकाश का तरंग दैर्ध्य उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम तक होता है। ये जो आप चिन्ह देख रहे हो इस प्रकार का, आ, ये ए बनी हुई है और इसके ऊपर ये लगा हुआ है, इसे हम एंगस्ट्रॉम क्या कहते हैं, एंगस्ट्रॉम कहते हैं। एंगस्ट्रॉम क्या कहेंगे, एंगस्ट्रॉम कहेंगे इसे, क्या कहेंगे, एंगस्ट्रॉम। सो क्या है, प्रकाश का तरंग दैर्ध्य उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम तक होता है। और अब हम समझेंगे प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, उसको समझेंगे तो उसके लिए पहले कर लेते हैं इसे इरेज। प्रकाश किरण, प्रकाश किरण क्या है, प्रकाश के सरल रेखीय पथ को प्रकाश किरण कहते हैं। प्रकाश के, sorry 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 प्रकाश के एक आएगा यहाँ पर, प्रकाश के एक सरल रेखीय पथ को, मतलब एक बार लाइट केवल जाए, केवल लाइट क्या करे, एक बार जाएगी तो क्या होगा, एक बार अगर लाइट जाएगी तो वो क्या कहलाएगा, एक प्रकाश किरण कहलाएगी। केवल एक प्रकाश, केवल एक प्रकाश जाएगा तो वो क्या कहलाएगा, प्रकाश किरण कहलाएगी। प्रकाश के एक सरल रेखीय पथ को प्रकाश किरण कहते हैं। नोट करते जाना, सारे के सारे टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ एकदम बढ़िया तरीके से। क्या है नेक्स्ट है आपका प्रकाश का परावर्तन। किसका, प्रकाश का परावर्तन। अब परावर्तन क्या होता है, परावर्तन समझ में नहीं आएगा क्योंकि हिंदी आप लोगों की कमजोर है, इंग्लिश आप समझते हो। रिफ्लेक्शन, अब तो आप समझ गए होंगे ना, रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन जानते हो ना क्या होता है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या है कि किसी किरण का किसी चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट आना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। किसी किरण का किसी चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट आना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। जैसे क्या होगा, यहाँ से एक किरण जा रही है, अब जैसे आप समझ लीजिए मैं जिस फ़ोन से आपके लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ उसमें भी इसी लॉ के अनुसार ही लगा हुआ है। अब देखो जो प्रकाश आ रहा है वो मेरे मुंह पर पड़ रहा है, मुंह पर पड़ने के बाद में कैमरा पर जा रहा है, कैमरा पर जाने के बाद में वापस लौट के आ रहा है। ये होता है प्रकाश का परावर्तन। अभी मैं आपको डायग्राम भी ड्रॉ करके दिखाऊंगा, उससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो पहले आप क्या कीजिए, नोट कर लीजिए इसे अपनी नोटबुक पर, और अब हम डायग्राम बनाएंगे, उस डायग्राम को आप अपनी नोटबुक पर नोट कर लेना। हाँ, तो हमने पहले हमने देख चुके हैं किसके बारे में, प्रकाश का परावर्तन क्या है कि पहले एक किरण जा रही है, लौट के आ रही है, तो वो प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। अब देखो एक डायग्राम खींचते हैं जिसकी मदद से आप लोग समझेगे। देखो कैसे, यहाँ पर मान लो कि ये एक लाइन ड्रॉ की मैंने इस प्रकार से। अब ये लाइन क्या है, लाइन में अब हम लगाते हैं कुछ कट्स। कैसे लगाएंगे देखना, जैसे मैं बनाऊं उस प्रकार से बनाते चले जाना आप।
ये जो मैंने लाइन लगाई है, ये किस लिए हैं, ये बता रही हैं कि नीचे हमने कोई चिकना पृष्ठ रखा है। चिकना पृष्ठ बोले तो क्या? शीशा, एकदम चिकना चिकना होता है ना शीशा, उस प्रकार से। बट शीशा काम नहीं करेगा, क्योंकि शीशे के क्या है कि एक तरफ होता है उसके कलई लगी होती है, दूसरा तरफ वैसा होता है। इसलिए हम लेंगे एकदम जो आप देखते हो ना गाड़ियों में लगा होता है शीशा, उस प्रकार का शीशा जिसमें आर पार हम देख सकते हो, उस प्रकार का हम लेंगे। सो हमने लगा लिया है एक शीशा, इसके ऊपर हम यहाँ से डालेंगे एक लाइट। यहाँ से मान लो हमने एक डाली है, क्या डाली है? लाइट। ये इस प्रकार से हमने एक लाइट डाली है, ये देखिए, ये डाल दी हमने एक लाइट, ये देखिए। अब हमने एक लाइट तो डाल दी है, अब परिभाषा अनुसार ये क्या करेगी, ये लाइट यूँ जाएगी और ऐसे निकल जाएगी, वापस लौट जाएगी, है ना, इसी में अवशोषित नहीं होगी, यूँ जाएगी और इससे वापस लौट जाएगी। तो ये क्या कर रही है, यहाँ से इस प्रकार से किरण वापस लौट रही है। आने के लिए हम इस प्रकार का चिन्ह लगा देंगे कि ये भाई ऐसे आ रही है और ये ऐसे जा रही है, है ना, ऐसे आ रही है और ऐसे जा रही है। इसके बीच में क्या करेंगे, हम एक लंब डाल देंगे इस प्रकार से, सीधा खड़ा खड़ा, देखो ऐसे करके इस प्रकार से हम एक डाल देंगे, सीधा सीधा। आप पैमाने से डालिएगा, ये टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है लाइन। इस प्रकार से हमने इसे क्या डाल दिया, एक हमने लंब डाल दिया है। क्या डाल दिया है, लंब डाल दिया है। अब इतना हो जाने के बाद हम दे देंगे इसे नाम। इसे आप क्या रख देते हैं, ए रख देते हैं। क्या रख देते हैं, ए। आ, मुझे पता चला है कि कुछ वीडियो में धुंधला आ रहा है, तो इसलिए मैं सब सही करने का कोशिश करता हूँ। जी हाँ, अब हो चुका है एकदम बढ़िया। तो इसे हमने ए मान लिया है, इस वाली को हम बी मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, बी मान लेते हैं। और ये जो आप देख रहे हो, ये तीनों किरणें एक साथ यहाँ पर टकरा रही हैं, यहाँ पर इसे आप ओ मान लेंगे। क्या मान लेंगे, ओ मान लेंगे। ठीक है, अब क्या है, यहाँ पर हम एन मान लेंगे। क्या मान लेंगे, एन मान लेंगे, एन मान लेंगे। ठीक है, हमने एन मान लिया यहाँ पर। ठीक है, और आप देखोगे कि जैसे ही इसे क्या करेंगे, ये वाली जो लाइन है इसे क्या नाम देंगे, इसे क्या देंगे, परावर्तक तल। ये जो मतलब आप देख रहे हो, ये जो लाइन जा रही है, इसे क्या कहेंगे, परावर्तित किरण। क्या कहेंगे, आ, परावर्तित। ये होगी आपतित किरण। कौन सी, आपतित, आपतित किरण। आपतित किरण क्या है, जो किरण आ रही है, क्या कर रही है, जो किरण एक साथ आ रही है वो क्या कह रही है, आपतित किरण। और जो किरण यहाँ से आने के बाद वापस चली जा रही है, आने के बाद वापस जा रही है, इसे हम कहेंगे परावर्तित किरण। परावर्तित किरण। क्या कहेंगे? परावर्तित किरण। अब देखो ये जो हमने लंब डाला है इसे हम बोलेंगे अभिलंब। क्या बोलेंगे? अभिलंब। यहाँ पर लिख देता हूँ अभिलंब। आप नोटबुक पे नोट करते जाना साथ में, इसे क्या कहेंगे? अभिलंब कहेंगे। क्या कहेंगे? अभिलंब। इसके बाद में आप देखोगे कि इनके बीच में क्या बनेंगे? दो कोण बनते हैं। क्या बनते हैं? कोण। कौन से कौन से? एक तो ये वाला कोण बनता है और एक ये वाला कोण बनता है। इसे हम कोण आई कह देते हैं और इसे कोण आर कह देते हैं। इस कोण को हम क्या कहेंगे? इस कोण को कहेंगे आपतन कोण। इसे मैं लाइन ड्रॉ यहीं पर लिख देता हूँ, आपतन, आपतन, आपतन कोण। क्या कहेंगे? आपतन कोण। और ये जो आर दिखाई दे रहा है ये क्या होगा? परावर्तन कोण। परावर्तन, परावर्तन कोण। क्या कहेंगे? परावर्तन। अब वेट एक मिनट का, क्या कि आपने ये जो शीशा आकार मतलब जो चिकना पृष्ठ लगाया है, हमने क्या लगाया है? चिकना पृष्ठ, इसे भी तो नाम देना है। इस पे क्या कर रही हैं? किरणें आ रही हैं, जा रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं, तो इसे हम कहेंगे परावर्तल तक। क्या कहेंगे? परा, परावर्तक, क्या कहेंगे इसे? परावर्तक, परावर्तक, परावर्तक तल। क्या कहेंगे? परावर्तक तल। और ये अभी ओ बचा हुआ है, ओ को भी नाम देना है। ओ क्या हो रहा है कि यहाँ पर ये आपतित किरण गिर रही है, किस पर? ओ पॉइंट पर, तो इसे नाम क्या देंगे? आपतन कोण। क्या कहेंगे? आपतन, आपतन कोण, आपतन कोण। पूरा आ, आपतन कोण जी, सॉरी सॉरी, आपतन कोण तो ये वाला हो गया, ये होगा आपतन बिंदु, आपतन बिंदु। क्या होगा? आपतन बिंदु। सो आपने देखा, क्या देखा कि हमने एक चिकना पृष्ठ लिया, क्या लिया? चिकना पृष्ठ लिया। इसे आप घर पर भी आ, एक तरीके से एक्टिविटी कर सकते हैं। जो दस रुपए वाली लेज़र लाइट आती है, उसे अगर आप शीशे पे, अगर कोई शीशा हो उस पर अगर मारेंगे तो वो एक साथ से जाने के बाद वापस लौट आएगी। करना ज़रूर अगर लेज़र लाइट हो। देखो क्या होगा, यहाँ से ये आएगी, उसके बाद में आपतन बिंदु पर टकराएगी, टकराने के बाद वापस चली जाती है, वापस चली जाती है, तभी आप किसी का फेस देख सकते हो, वरना फेस नहीं दिखाई देगा। अगर लाइट होगी तो फेस दिखाई देगा, वरना फेस आपको दिखाई नहीं देगा। इस प्रकार से ये तो हो गया, क्या होगा पूरा स्ट्रक्चर जिस पर प्रकाश का परावर्तन होता है। अब प्रकाश के परावर्तन के कुछ लॉ होते हैं, क्या क्या होते हैं प्रकाश के परावर्तन के कुछ नियम होते हैं, उन नियमों को भी समझते हैं। तो पहला नियम आप हेडिंग डाल लेंगे कि प्रकाश के परा परावर्तन के नियम, के नियम क्या होता है। प्रकाश के परावर्तन के नियम के लिए पहले इतने पर आएगा नहीं, पहले हम इरेज करते हैं और लिख लेते हैं इस पर।
हाँ तो अब क्या है, प्रकाश परावर्तन के नियम में पहला नियम है आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब, तीनों एक ही तल में होते हैं। परिभाषा समझिए, मैं अभी आपको अच्छे से समझा दूंगा। नेक्स्ट दूसरे क्या है कि आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है। दोबारा से डायग्राम खींचेंगे, उसके बाद में समझेंगे क्या हो रहा है। देखो पहले हमने लगाई ये लाइन, जिस पर हमने लगाई ये छोटे छोटे से इसको चिकना दिखाने के लिए, और ये आई हुई है एक लाइन आ गई, और यहाँ से ही ये चली गई वापस, वापस ये लाइन क्या हो गई, चली गई। और यहाँ से आप देखते हो कि ये इस प्रकार से अभिलंब लग चुका है। क्या लगा है, अभिलंब लगा है। इसे आप क्या कहेंगे, परावर्तित किरण, आपतित किरण, आपतित किरण। आप देख लेना, मैंने ऊपर आपको डायग्राम बताया था पहले, उसमें आपने लिखा हुआ, नोट करना ज़रूर। इसे आपतित किरण, इसे परावर्तित किरण, परावर्तित किरण, है ना। और ये क्या है, ये है आपका अभिलंब, अभिलंब। ये क्या है, आपतन बिंदु। ये जो आपको ये दिखाई दे रहा है ये है आपतन, आपतन बिंदु, बिंदु। और ये आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये है आपका आपतन कोण, जिसे एंगल आई दर्शाते हैं और इसे एंगल are दर्शाते हैं, ठीक है ना। ये एंगल are है, ये इसे क्या कहेंगे, आपतन कोण, आपतन कोण। इसे क्या कहेंगे, परावर्तन कोण, परावर्तन कोण, ठीक है। इसे आपतन कोण, इसे परावर्तन कोण। अब मैंने पूरा लिख लिया है, अब मैं आपको ब्लू कलर से आपको बताऊंगा क्या नियम है इसके। देखो आपतित किरण कहाँ गई, ये रही आपकी आपतित किरण। ज़्यादा वाला ले रहे हैं जिसका राइटिंग मोटा है उसको ले लेते हैं। देखो ये क्या है आपकी आपतित किरण, इसने कह दिया भाई कि आपतित किरण। फिर क्या है, परावर्तित किरण। ये देखो ये रही आपकी परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब, आपतन बिंदु पर अभिलंब, ये रहा भाई, किस पर, आपतन बिंदु आपका ये रहा, आपतन बिंदु पर अभिलंब, तीनों एक ही तल में होते हैं। तल क्या है, ये रहा, इसे क्या कहते हैं, परावर्तक तल, परावर्तक तल। अब देखो इसने ये कहा है कि आपतन बिंदु, आपतन को, सॉरी, आप, आपतित किरण और परावर्तित कोण, आपतित किरण और परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों क्या है, एक ही तल में होते हैं। वो है ना इस तल में, तीनों क्या हैं, एक ही तल में है। कौन से तल में है, परावर्तक तल में है, एक ही तल में है तीनों, आपको दिखाई दे रहा। और ये क्या कह रहा है, आपतन कोण कौन सा है, ये रहा भैया आपतन कोण, ये रहा आपतन कोण का मान, का मान, का मान तथा परावर्तन कोण का मान, परावर्तन कोण का मान बराबर होता है। आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के कोण के मान के बराबर होता है, जिसमें क्या है कि angle I is equal to angle R आपको देखने को मिल रहा है। अब देखो मान लीजिए, आप समझने के लिए समझ लीजिए कि एंगल आई का मान अगर 50 है, अगर एंगल आई का मान क्या है 50 है, तो एंगल आर का मान भी 50 ही होगा, एंगल आर का मान भी 50 होगा, क्योंकि वे दोनों आपस में बराबर दूरी पर काटती हैं, बराबर दूरी पर ही काटती हैं, इसलिए इन दोनों का मान क्या होगा, बराबर होगा। अब देखो, अगर इस डायग्राम को हमने समझ लिया अच्छे से, अब इनकी परिभाषाएं भी होगी। कैसे कि आपतित किरण की परिभाषा लिखी जाएगी, परावर्तित किरण की परिभाषा, फिर आपतन बिंदु की परिभाषा, आपतन कोण की परिभाषा, परावर्तन कोण की, अभिलंब की और परा-, परावर्तक तल की, इन सभी की परिभाषाएं भी होती हैं और वो मैं अभी यहाँ पर लिखता हूँ। पहले आप क्या है, इसको अच्छे से उतार लीजिए, अच्छे से उतार लीजिए और समझिए, और मैं आपको सारी की सारी परिभाषाएं लिखाता हूँ, समझाता हूँ। हाँ, तो अब क्या है आपतित किरण, जो अब हम आपतित किरण के बारे में समझेंगे। आपतित किरण क्या होता है, तो आपतित किरण कौन सी है, ये वाली, कौन सी, ये वाली आपतित किरण, कौन सी वाली, ये, ये वाली, ये वाली है आपतित किरण जो आ रही है किस पर, तल पर गिर रही है, उसको हम आपतित किरण कहते हैं। परिभाषा में क्या लिखा है, यहाँ तक देखेंगे कहाँ तक है आपका, ये, ये, ये वाला पार्ट है, केवल इतना वाला, ये वाला ऊपर वाला। किसी तल से टकराने वाली किरण आपतित किरण कहलाती है। किसी तल से टकराने वाली किरण आपतित किरण कहलाती है। जो देखो ये वाली किरण यहाँ से आ रही है, किस पर, तल पर टकरा रही है, एकदम तल पर गिर रही है, वो क्या है, आपतित किरण कहलाती है, जिसे इंग्लिश में, अ, इंसिडेंट रे कहते हैं। क्या कहते हैं, इंसिडेंट रे। नेक्स्ट क्या है, परावर्तक किरण, परावर्तित किरण, कौन सी वाली, ये वाली, कौन सी वाली, ये रही परावर्तित किरण, परावर्तित किरण ये रही। ये जो किरण है ये परावर्तित क्या कर रही है, ये आ रही है, आपतित किरण आ रही है और आने के बाद ये जा रही है। ये किरण क्या कहलाती है, आप परावर्तित किरण। क्या रख, क्या लिखा है परिभाषा में, किसी तल से टकराने के बाद, मतलब किसी तल से टकराने के बाद उसी माध्यम में लौटने, मतलब इस प्रकार से ये जो लाइन आ रही है, आने के बाद उसी माध्यम में लौटने वाली किरण को परावर्तित किरण कहते हैं, जिसे इंग्लिश में रिफ्लेक्टेड रे कहते हैं। फिर क्या है, अभिलंब क्या है, नॉर्मल। अभिलंब को इंग्लिश में नॉर्मल कहते हैं। क्या है, आपतित किरण जिस बिंदु पर टकराती है उस पर खींचा गया लंब अभिलंब कहलाता है। क्या कह रहा है, आपतित किरण, ये आई किरण, आपतित किरण जिस बिंदु, किस बिंदु पर, इस बिंदु पर टकरा रही है, इस बिंदु पर, इस बिंदु पर टकरा रही है, पर टकराती है, उस पर खींचा गया लंब, उस पर खींचा गया लंब अभिलंब कहलाता है। इसे अगर सिंपल लैंग्वेज में लिखें तो आपतन बिंदु पर खींचा गया लंब अभिलंब कहलाता है। That's it. इसके बाद में अब आता है क्या है कि आपके दो कोण हैं, एक ये कोण बन रहा है, एक ये कोण बन रहा है, इन दोनों की परिभाषा देखेंगे और परावर्तक तल और आपतन बिंदु, इन तीनों की परिभाषा के बाद में वीडियो करेंगे एंड। सो चार परिभाषाएं और हैं, उन्हें और लिख लेते हैं आपके समक्ष।
हाँ, अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है हमारे सामने आपतन कोण। आप मतलब आपतन कोण के बारे में। आपतन कोण क्या है? आपतित किरण तथा अभिलंब के बीच बना कोण आपतन कोण कहलाता है। क्या है? आपतित किरण और अभिलंब के बीच बना कोण आपतन कोण कहलाता है। मतलब क्या है कि आपतित किरण ये रही है ना, आपतित किरण ये रही, अभिलंब ये रहा, इन दोनों के बीच में बना कोण इसके और इसके बीच में बना कोण आपतन कोण कहलाता है, आपतन कोण कहलाता है, आपतन कोण। इसे किससे? आई से प्रदर्शित करते हैं। किससे? आई से प्रदर्शित करते हैं, है ना, आई से प्रदर्शित करते हैं। मतलब इस साइड के और इस साइड के बीच में बना कोण आपतन कोण कहलाता है। अब क्या है? परावर्तन कोण। परावर्तन कोण क्या है कि परावर्तित किरण के, परावर्तित किरण तथा अभिलंब के बीच, परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच बना कोण परावर्तन, परावर्तन कोण, कोण कहलाता है। इसे किससे? इसे आर से दर्शाते हैं। किससे? छोटी आर से दर्शाते हैं, इसे छोटी आर से दर्शाते हैं। अब नेक्स्ट फिर क्या है? परावर्तक तल। क्या है? जिस किरण पर किरणें परावर्तित होती हैं वह तल परावर्तक तल कहलाता है। मतलब इस पर किरण आई है और चली गई है, कौन सा वाला? ये वाला तल, ये वाला तल क्या कहलाता है? परावर्तक, परावर्तक तल कहलाता है। अब क्या है? आपतन बिंदु। परावर्तक तल के जिस बिंदु पर आपतित किरण गिरती है वह बिंदु आपतन कोण कहलाता है। मतलब क्या है कि ये आपतन, आपतित किरण गिरी, किस पर गिरी आके? इस बिंदु पर, इस बिंदु पर आके आपतित किरण गिरी है, तो ये बिंदु क्या कहलाएगा? आपतन, आपतन, आपतन बिंदु, आपतन बिंदु, है ना। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, हमने आपको इतना करा दिया है एक लेक्चर में। मिलते हैं अगले लेक्चर में जिसमें हम प्रतिबिंब के बारे में पढ़ेंगे और, और आपके दर्पण के बारे में पढ़ेंगे, बहुत सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। तो बने रहिए हमारी वीडियो के साथ में और हमारे चैनल को, वीडियो को लाइक से चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।